तेकिये जो नॉमिनेटेड फील्ड से ग्यास उत्पादीत होती है और उसकी मुल्य निर्दान करने के लिए एक फर्मुला सरकार ने 2014 अक्टोबर में बनाई थी जिसकी मुल्य अभी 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 जो 6 महिना वाला निकला है जिसकी मुल्य लगवक 1.7 6 या इसे किछ 1.8 डलार तक आई है वो ऐसे ही जार जारी रहेगा इस वो निर्णे को वो फर्मुला को यह प्रभावित नहीं करना है यह तो जो नया उत्पादन आएगा जो नया उत्पादन आएगा जिसकी माने में मैंने कहां कि HTHP हो या नॉर्थ इस्ट की इलाका में हो उसमें से जो ग्यास आएगा या किसी भी प्रकार की नई डिसकावरी में जो 2019 फेबरारी की बाद जिसकी MDP अपरुभाल होगा यह सारे की एक नया प्राइसिंग डिराइब करने की फर्मुला है इसलिए इसमें कोई यह अलग भी से है यह अलग भी से इसलिए देश की जो म जारी रहेगा पुराने वाला दूसरी उसके कारण उसकी जो प्राइरिटी सेक्टर की प्राइस में उसकी कोई फरक नहीं आएगी बन सेवन्टी सर्थ विदिन दा मोडिफाइड रंगराजन फर्मुला देव जो ए गैस सीलिंग प्राइस फोर एच टी एच पी डिसकावरीज उस उस मेकनिजम का क्या होगा एक तो कोई दैरिज्द नू मोडिफाइड रंगराजन फर्मुला लेट लेट में क्लारिफाइड दोहाजाड प्राइस ने अश्यूकार किया देश में उसमें विबाद हुआ उस सामेकी सरकार में गलत तरीके से उसको फर्मुला को निकल से देरिज नो सच रंगराजन फर्मुला लेट मीधगल इस सामी में 2014 में जो फ्लाइड था डिवरीज मेकनिजम दैट विल बिस्टील सब्सक्राइब और आगे जो है चाली से और बढ़ जाएगा तो क्या इससे नेजरोल ग्रेस की गैस की प्राइजिंग कम होगी ग्यास की प्राइजिंग तो अभी तो एकदम कम है हम सोर्स की कई सोर्स बना देंगे डोमेस्टिक ग्यास रहेगा डोमेस्टिक ग्यास की दो प्रकार की प्राइस रहेगी पुराने फिल की एक प्राइस रहेगी नए फिल की एक कॉंपुटिटिटीव फर्मुले पर ग्यास प्राइस आएगा अंतराश्टिय बजार में कुछ लॉंग टर्म कॉंट्रेक्ट हमारी उसकी प्राइस अलग है स्पॉर्ट में हम जो खरिदते उसकी प्राइस अलग है यह धिरे धिरे भारत की बजार में आएगा हमने इन हम लो साथ उस्तार में लॉफब जबाताश्याई नहीं आपिता अंतरी हमात़ खर बाट टर्म कॉंटेश्म्य 21 just thank you it was explained all the three and all three were explained in language only sir we are moving to the next question ये मंत्री हमारा सवाल आपसे है इदर इदर आडों राइट में ये जो आत्म निर्वर भारत है इसके तहत ये जो गैस का जो भंडार है इन दिनो इसमें हम आत्म निर्वर कत्तक होने की संभावना लेकर विश्व में आज भारत तिसरी नंबर की एनर्जी कंजूमर है दूसरी और उसके अगर एक आवरेज दिखेंगे विश्व की आवरेज की बायो ग्यास की सिंथेटिक ग्यास की लो कॉस्ट इंपोर्ट की कई शोर्स हमने रखा है मूल विश्व है अफ़रेबल प्राइस ग्रहकों को देना देश से बनाए या बहर से लाए झाल